शादी और पार्टी वाला paneer लबाबदार अगर आप घर में बनाकर सबको खिलाएँगे तो तो फिर घर वाले तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। इतना Tasty और लाजवाब होता है ये। तो चलिए फिर फटाफट से इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक पैन में दो चम्मच तेल गरम किया है। इसमें डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा, कुछ खड़े मसाले जैसे दालचीनी का टुकड़ा, लौंग, हरी इलायची, दो से तीन टमाटर कटे हुए, दो हरी मिर्चें, पाँच छः काजू, चार लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा। अब थोड़ा सा पानी डालकर हम इन्हें बॉईल होने देंगे पाँच से छः मिनट के लिए। अब देखिए टमाटर पक चुके हैं। अब इसे ठंडा होने देंगे और एक प्यूरी की तरह तैयार कर लेंगे। अब दूसरे पैन में भी तेल गरम करेंगे। इसमें हम दो प्याज डालेंगे बारीक कटे हुए। प्याज को हमें अच्छे से भूनना है, हल्का भूरा होने तक। अब इसमें मिक्स करेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। मसालों को और प्याज को अच्छे से मिला लेंगे और अब इसमें टमाटर और काजू प्यूरी डाल देंगे। साथ ही में डालेंगे थोड़ा सा बटर। ये मैंने एक बटर क्यूब डाला है। बटर से सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और अब हम मसाले को अच्छी तरह सीखने देंगे। जब मसाला अच्छी तरह पक जाएगा, तब हम इसमें डालेंगे लगभग आधा कप पानी। ग्रेवी को अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब इसमें डालेंगे दो चम्मच tomato sauce, एक चम्मच kasuri methi. इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और इसी तरीके से सब्ज़ी को हम पकने देंगे। थोड़ा सा पानी मैंने और डाला है क्योंकि ग्रेवी में काजू डले हुए हैं तो मसाला बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच ताज़ी मलाई, दो बड़े चम्मच दूध और एक चौथाई कप कद्दूकस किया हुआ paneer. अब देखिए तेल ऊपर आ गया है, ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे 200 ग्राम paneer क्यूब्स। सब्ज़ी को तीन से चार मिनट ढककर पकाएँगे। अब ये सब्ज़ी ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है, बहुत ही अच्छा कलर आया है और बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग दिख रही है। अब लास्ट में डालेंगे बारीक कटा हरा धनिया और आधा चम्मच garam masala. अब फ्लेम ऑफ कर दीजिए और सब्ज़ी को गर्मा गर्म रोटी और पराठों के साथ सर्व कीजिए। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, घर में सबको बहुत पसंद आएगी। सो गाइस, आपको ये रेसिपी कैसी लगी? वीडियो में हमें लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और आगे भी इसी तरह की रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।